नमस्कार दोस्तों, बिहार का एक ऐसा इलाका जहां दिल्ली कोलकाता के लिए बस एक ट्रेन, मुंबई के लिए तरस रहा है सीमांचल, पटना के लिए एक भी ट्रेन नहीं। जी हां दोस्तों, ये उस इलाके की बात कर रहे हैं, जोगबनी, जोगबनी, फारबिसगंज, अररिया, पूर्णिया, ये वो चार शहर हैं, चार इलाके हैं जहां करोड़ों लोग रहते हैं, लेकिन इन इलाकों का हाल क्या है, आज इसी पर हमारी ये पूरी रिपोर्ट है। दोस्तों ये देखिएगा ज़रूर, क्योंकि यहाँ से दिल्ली के लिए सिर्फ एक ट्रेन है सीमांचल एक्सप्रेस, और उसमें भीड़ इतनी होती है कि टिकट आपको वक्त पर मिलता नहीं। अमरपाली एक्सप्रेस चलाने की मांग की जा रही है, लेकिन ये कटिहार तक ही चलती है, इसको आगे नहीं एक्सटेंड किया जा रहा है। इसे पूर्णिया, अररिया, फारबिसगंज और जोगबनी तक इसे पहुंचाने की मांग लगातार की जा रही है, लेकिन एक भी ट्रेन एक्सटेंड नहीं किया जा रहा। पटना, बिहार की राजधानी पटना के लिए अररिया से, फारबिसगंज से, जोगबनी से एक भी ट्रेन नहीं है, एक भी ट्रेन नहीं है। लिहाजा लोग कैसे जाते होंगे पटना, बिहार की राजधानी जाना ज़रूरी है अगर, तो कैसे जाएंगे इन चार जिलों के, चार इलाके के लो, लोग? ये बड़ा सवाल है। और ये इलाके के लोग कैसे जाते हैं? बसों में भर के जाते हैं दोस्तों, बसों में। तो ये स्थिति है उस इलाके, उस सीमांचल इलाके की, जिसको रेल मंत्रालय ने बिल्कुल ही अनाथ छोड़ दिया है। और पिछले कई सालों से, चार पांच सालों से यहाँ कोई भी ट्रेन नहीं है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कौन सी ट्रेन, आम्रपाली एक्सप्रेस। आम्रपाली एक्सप्रेस का विस्तार क्यों नहीं किया जा रहा है? ये ट्रेन जो है वो अमृतसर से चलती है सुबह सात बजे, और ये ट्रेन का विस्तार संभव है, और कैसे है वो मैं बता रहा हूं आपको। कटिहार ये पहुंचती है ट्रेन रात के आठ बजे, सात बजकर पचपन मिनट पर, और ये रात भर वहीं रहती है। क्या इसको एक्सटेंड नहीं किया जा सकता जोगबनी तक? इस ट्रेन को एक्सटेंड किया जा सकता है दोस्तों। ये ट्रेन कटिहार से जब उधर से ये रात में चलती है दस बजकर पैंतालीस मिनट, कटिहार से ये चलती है, क्या ये इसको पहले नहीं चलाया जा सकता जोगबनी से? ये, ये ट्रेन रात भर रहती है कटिहार में। और ये दिल्ली का भी विकल्प है, दिल्ली इससे आ सकते हैं, पुरानी दिल्ली, लेकिन आम्रपाली एक्सप्रेस पर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है कि इसको एक्सटेंड किया जाए जोगबनी तक, जिससे कि पूर्णिया, अररिया, फारबिसगंज और जोगबनी के लोगों को फायदा हो। एक और ट्रेन की बात कर लेते हैं, पटना। पटना के लिए भी ट्रेन कटिहार तक जाती है, इसको भी एक्सटेंड किया जा सकता है। यह भी ट्रेन रात भर कटिहार में रहती है, क्या इसका फायदा नहीं आम लोगों को मिल सकता? देखिए इसका शेड्यूल हम आपको बता देते हैं। पटना कटिहार इंटरसिटी का शेड्यूल हम आपको बता रहे हैं कि यह ट्रेन कैसे फायदा पहुंचा सकती है। पटना से यह ट्रेन चलती है दोपहर दो बजकर पंद्रह मिनट, सवा दो बजे इसकी टाइमिंग है। और ये पटना जो है, पटना से चलते हुए ये कटिहार पहुंचती है रात के साढ़े नौ बजे, और ये साढ़े नौ बजे के बाद से रात भर यहीं रहती है कटिहार में।
दोस्तों, इस ट्रेन को भी बढ़ाया जा सकता है, ये ट्रेन मौजूद है, ऑप्शन है, विकल्प है, लेकिन इसको भी नहीं बढ़ाया जा रहा है। नतीजा ये पूरा इलाका पटना से दूर है। कटिहार से ये ट्रेन सुबह चलती है छह बजकर पंद्रह मिनट पर, यानी ये रात में ट्रेन आती है और सुबह छह बजे जाती है, ये रात भर वहीं पड़ी रहती है और ये पहुंचती है पटना दोपहर में एक बजकर बाईस मिनट पर। तो क्या इस ट्रेन का फायदा जोगबनी, अररिया, फारबिसगंज और पूर्णिया को नहीं मिल सकता? अब हम आपको मैप के जरिए बस समझा देते हैं कि कितना बड़ा इलाका जो है वो ट्रेन से महरूम है। जोगबनी, फारबिसगंज, अररिया, पूर्णिया, कटिहार, ये ये रूट है और यहाँ से ये पटना और दिल्ली के लिए रास्ते निकलते हैं। लेकिन लंबी दूरी की ट्रेन सिर्फ दो ट्रेन है, एक सीमांचल दिल्ली के लिए और एक कोलकाता के लिए चितपुर एक्सप्रेस, वो भी वीकली है, वीकली तीन दिन जाती है। दिल्ली के लिए सीमांचल एक्सप्रेस है एकमात्र, जिसमें भीड़ इतना इतनी होती है कि आप इसमें तिल रखने की भी जगह नहीं होती है। तो ये स्थिति है दोस्तों उस सीमांचल इलाके की, जहां के करोड़ों लोग ट्रेन में सफर करते हैं, लेकिन ना तो मुंबई के लिए कोई ट्रेन है यहां से, ना ही पटना के लिए ट्रेन है। नतीजा लोगों को कटिहार जाना पड़ता है ट्रेन पकड़ने के लिए, और ये कटिहार जाते हैं, कोई बस से जाते हैं, कोई लोकल ट्रेन पकड़ के जाता है। वक्त की बर्बादी है, पैसे की बर्बादी है, थकाऊ सफर है। तो क्या सीमांचल के लोगों को आखिर कब तक इन ट्रेनों से महरूम रखा जाएगा? कब तक सरकार यहाँ के लोगों को अनदेखी, लोगों की अनदेखी करती रहेगी? सवाल यही है। आखिर क्यों नहीं पटना, मुंबई और बाकी शहरों के लिए यहाँ से ट्रेनें दी जा रही हैं? क्यों नहीं दिल्ली के लिए ट्रेनें बढ़ाई जा रही हैं? इतनी बड़ी संख्या में लोग बाहर रहते हैं यहाँ के लोग, आखिर उनको ये सुविधा कब मिलेगी दोस्तों? यही बड़ा सवाल है। तो हम इस, इस पर खबर लेते रहेंगे, नेताओं की भी, रेलवे की भी और प्रशासन की भी। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे और सरकार तक पहुंचे, रेल मंत्रालय तक पहुंचे। आपकी आवाज वहां तक पहुंचनी जरूरी है। शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए, धन्यवाद।